Hello guys, this is Abhishek और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं asus के zenfone five Z के बारे में। तो फाइनली asus ने अपना ये फोन कल इंडिया में लॉन्च कर दिया था चार जुलाई को, और फोन लॉन्च हुआ है Snapdragon eight forty five top of the line specifications के साथ, और बहुत ही कमाल की Pricing asus ने इस फोन की रखी है, जो कि बेस वेरिएंट है इस फोन का छह G B sixty four G B वो स्टार्ट होता है तीस हजार रुपए से, और छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट आपको मिल जाएगा तैंतीस हजार रुपए का। एक आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट है वो आपको thirty seven thousand Indian rupees में देखने को मिलेगा। बहुत ही कमाल की स्पेसिफिकेशन, बहुत ही कमाल की प्राइस पे ये फोन लॉन्च हुआ है और कंपटीशन को एक तरीके से asus ने खत्म कर दिया है। तो मैं आपको इस वीडियो में इस फोन का हैंड्स ऑन ओवरव्यू देने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि क्या कमाल asus ने इस फोन में किया है। तो ये सब हम बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल मैं लाइव इवेंट में गया था, जो कि लाइव क्यू एंड ए और बेसिकली मीटअप था, गीकी रंजीत सर और अमित भवानी सर ने ऑर्गेनाइज किया था। वहां पर asus ने इस फोन की सारी इंफॉर्मेशन दी थी और बेसिकली लाइव डेमो वहां पर थे, तो मैं वहां से आपके लिए वीडियो बना के लेके आया हूं और मैं आपको इस वीडियो में वही दिखाने वाला हूं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा प्रीमियम asus ने आपको दी है, जो कि front and back glass design से ये फोन बना हुआ है और एल्यूमिनियम का एक फ्रेम आपको साइड्स में देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर एक फ्रंट में नॉच वाली डिस्प्ले है, बॉटम बेजल आपको देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही कमाल की है। बैक की बात करें तो यहाँ पर आपको ग्लास मिलता है, जो कि asus का एक टेक्सचर डिजाइन आपको देखने को मिलता है, जो कि फिंगरप्रिंट से निकलती हुई लाइंस आपको देखने को मिलेंगी, जो कि बहुत ही कमाल का लगता है। बट ये जो ग्लास है ये two point five D glass है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास आगे पीछे, बट ये एक फिंगरप्रिंट मैग्नेट भी है, तो यहाँ पर बहुत सारे निशान आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फिंगरप्रिंट्स के निशान बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएंगे इस बैक पैनल पर। बट ये जो बहुत ही ज्यादा प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी के साथ ये फोन आता है, मुझे इस फोन की बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगी है। अब बात कर लेते हैं इस फोन के फ्रंट की। तो फ्रंट में आपको एक नॉच वाली डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। अब आपका ओपिनियन क्या होगा इस नॉच के बारे में वो मुझे नहीं पता, बट मुझे पर्सनली नॉच वाली डिस्प्ले से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आप asus के सॉफ्टवेयर की मदद से इस नॉच को हाइड कर सकते हैं। बात करते हैं इस फोन की डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट टू इंच की एक फुल एच डी प्लस वाली डिस्प्ले यहाँ पर दी गई है, जो कि नाइनटीन is to nine के Aspect Ratio के साथ आती है। और ये एक two point five D glass display है, जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास से कवर्ड है। यहाँ पर कौन सा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास asus ने यूज किया है वो स्पेसिफाई नहीं किया है, बट ये एक super I P S plus display है जो कि asus के फोन में आपको देखने को मिलती है। और यहाँ पर आपको ये जो डिस्प्ले है वो फाइव फिफ्टी निट्स की ब्राइटनेस को सपोर्ट करती है, मतलब आउटडोर्स में भी ये एकदम क्लियरली विजिबल आपको होगी और hundred percent D C I P three colour gamut को सपोर्ट करती है, यानी कि काफी ज्यादा एक्यूरेट कलर आपको इस फोन के डिस्प्ले पर देखने को मिलने वाले हैं। और इस फोन की डिस्प्ले है वो ninety percent screen to body ratio को सपोर्ट करती है, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। और यहाँ पर आपको कुछ ए आई फीचर्स भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि स्मार्ट स्क्रीन ऑन वाला फीचर, जैसे कि आप अपने फोन की डिस्प्ले को देखते रहते हो तब तक वो ऑन रहेगी, जैसे ही आप साइड करते हो तो वो ऑफ हो जाएगी। तो ये कुछ सैमसंग के फीचर की तरह जो कि एस फोर सीरीज से आपको देखने को मिलता था, और ये ए आई टेक्नोलॉजी पर काम करता है। और यहाँ पर आपको एक कलर कलर टेम्परेचर का एक फीचर दिया गया है, जो कि कलर का जो टेम्परेचर है वो ऑटो ए आई की मदद से आपका एडजस्ट करता है एनवायरनमेंट के उसको डिटेक्ट करके। तो ये यहाँ पर आपको ए आई के कुछ फीचर देखने को मिल जाते हैं। इस फोन में जो रियर कैमरा आपको दिया गया है वो बारह मेगापिक्सल प्लस आठ मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन बारह मेगापिक्सल का जो कैमरा है वहां पर आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट देखने को मिलता है। एफ वन पॉइंट एट का अपर्चर है, one point four micron pixel size है और डुअल पिक्सल ऑटो फोकस को ये सपोर्ट करता है, dual pixel face detection auto focus. और जो एट मेगापिक्सल का रियर कैमरा है वो एफ टू के अपर्चर के साथ आता है, one point two micron pixel size है, ये भी इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन को सपोर्ट करता है। दोनों ही कैमरे वाइड एंगल लेंस है। जो फर्स्ट कैमरा है बारह मेगापिक्सल का वो one twenty degree wide angle lens है। सेकंड कैमरा आपको तिरासी डिग्री वाइड एंगल लेंस के साथ आता है। तो बहुत ही कमाल के वाइड एंगल शॉट्स आप इस फोन के रियर कैमरे से कैप्चर कर पाएंगे। बात करें इस फोन की वीडियो क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको फोर के वीडियो का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा थर्टी फ्रेम्स पर सेकंड पे, और टेन एटी पी वीडियोस आप रिकॉर्ड कर सकते हैं thirty frames slash sixty frames plus one twenty frames पर यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं फुल एच डी में। बात करें सेवन ट्वेंटी पी वीडियोस की, तो यहाँ पर आप to forty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर कर पाएंगे। फ्रंट फेसिंग कैमरे की बात करें तो यहाँ पर आपको एक आठ मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि एफ टू के अपर्चर के साथ आता है, one point two micron pixel size है और ये एक वाइड एंगल लेंस है जो कि चौरासी तिरासी डिग्री वाइड एंगल लेंस के साथ आता है। इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन आपको फ्रंट फेसिंग कैमरे में देखने को मिल जाएगी। रियर फेसिंग कैमरे में आपको डुअल एल ई डी फ्लैश का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि dual tone dual L E D flash है। कलर करेक्शन सेंसर के साथ ये आता है और बहुत सारे ए आई फीचर्स आपको यहाँ पर इंटीग्रेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एडिशनल फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको R G B colour correction sensor आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको रॉ फाइल्स का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, यानी कि रॉ इमेजेस आप इस फोन के कैमरे से क्लिक कर सकते हैं। फोर के का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आप अड़तालीस मेगापिक्सल तक की इमेजेस क्लिक कर सकते हैं। फुल फ्लैश मैनुअल मोड यहाँ पर दिया गया है, यानी कि फोटोज वीडियोज में आप मैनुअल मोड को यूज कर सकते हैं और बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और बात करें इस फोन के ए आई फीचर्स की, तो कैमरे में ए आई का इंटीग्रेशन किया गया है, जो कि सोलह सीन्स को डिटेक्ट करके आपको बेसिकली जैसे आप टेक्स्ट की पिक क्लिक करते हो तो वहां पर डिटेक्ट कर लेगा कि टेक्स्ट है, और आप नॉर्मल ट्रीज या प्लांट्स की फोटो क्लिक करते हैं तो वहां पर डिटेक्ट कर लेगा ट्रीज या प्लांट्स हैं। तो उस तरीके से ये फीचर काम करता है और बहुत ही कमाल के शॉट्स आपको देखने को दे देता है। करते हैं इस फोन की मेन हाईलाइट की, जो कि इस फोन का Processor, क्योंकि इसमें आपको Qualcomm Snapdragon eight forty five processor दिया गया है, जो कि टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड है, एक ऑक्टा कोर Processor है और बेसिकली टेन नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पर बनाया गया है। एड्रीनो के सिक्स थर्टी जी पी यू के साथ आता है, तो बहुत ही कमाल की परफॉर्मेंस ये आपको देने वाला है। गेमिंग हो as well as normal day to day use हो, बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मेंस आपको इस फोन से देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर कुछ और फीचर्स भी आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि इसमें आपको क्रायो के कस्टम कोड्स मिलते हैं थ्री एटी फाइव वाले, तो यहाँ पर वो जी पी यू का यूज किया गया है। और इसकी जो फोन की स्टोरेज है वो U F S two point one storage दी गई है। रैम इसमें L P D D R four X RAM दी गई है, जो कि बहुत ही कमाल की बात है।
ए आई ए आई बूस्ट का फीचर दिया गया है, ए आई इंजन यहाँ पर इंटीग्रेशन किया गया है। बात करते हैं इस फोन की सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर आपको फेस अनलॉक दिया गया है और यहाँ पर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको बैक में देखने को मिल जाएगा। कनेक्टिविटी की बात करें तो इस फोन में आपको dual SIM plus S D card का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि एक हाइब्रिड स्लॉट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप डुअल फोर जी का मजा उठा सकते हैं, यानी कि दो जियो की सिम चला सकते हैं एक साथ, यानी कि dual four G plus dual VoLTE का सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। ब्लूटूथ फाइव डॉट ओ का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। एन एफ सी भी आपको इस फोन में देखने को मिलता है और सारे ही बेसिक सेंसर्स आपको इस फोन में देखने को मिल जाते हैं। तो सेंसर वाइज भी कोई प्रॉब्लम हमें इस फोन में देखने को नहीं मिलेगी। अब बात कर लेते हैं इस फोन की ऑडियो क्वालिटी के बारे में। तो ऑडियो क्वालिटी को लेकर भी यार यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इस फोन में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि फाइव मैग्नेट स्पीकर है और asus की इसमें एन एक्स पी टेक्नोलॉजी को उन्होंने यूज किया है। स्मार्ट एम्प का यहाँ पर यूज किया गया है, जो कि बहुत ही कमाल के ऑडियो एक्सपीरियंस आपको देखने को दे देगा। और यहाँ पर D T S headphone X का सपोर्ट भी आपको देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही कमाल का आउटपुट आपको देखने को मिलेगा इसके headphone jack as well as speaker से। और यहाँ पर आपको Zen Ear Pro in ear basically headphones आपको ईयरफोन्स आपको बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, जो कि जो कि बेसिकली हाई रेस ऑडियो को सपोर्ट करते हैं, वो आपको इन the box मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इस फोन की बैटरी की, तो यहाँ पर आपको तैंतीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है, जो कि फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है, क्योंकि इस फोन में आपको क्विक चार्ज थ्री पॉइंट ओ का सपोर्ट मिलता है। और यहाँ पर आपको ए आई चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया गया है। अगर आप ए आई चार्जिंग को ऑन करते हो तो यहाँ पर आपकी जो बैटरी लाइफ है वो टू एक्स बैटरी हेल्थ वो बढ़ जाएगी, यानी कि फास्ट चार्ज आप करते हो फोन को, उससे थोड़ी बैटरी के हेल्थ पर इफेक्ट पड़ता है। बट अगर आप ए आई चार्जिंग को ऑन करते हो तो आपका फोन थोड़ा सा स्लोली चार्ज होगा और लॉन्ग टाइम में आपको बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। बट अगर आप इसको ऑफ करते हो तो आपका फोन सिक्सटी परसेंट तक चार्ज हो जाएगा सिर्फ थर्टी एट मिनट्स में, जो कि बहुत ही कमाल की बात है। और एटीन what का चार्जर आपको बॉक्स में ही देखने को मिल जाता है, तो बहुत ही कमाल की बात यह है। और अगर हम बात करें इस फोन के सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पर आपको Zen U I देखने को मिलता है फाइव डॉट ज़ीरो, जो कि एंड्रॉइड के ओरियो एट पॉइंट ज़ीरो पर रन करता है। और यहाँ पर बहुत सारे ए आई फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं और बहुत सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इस फोन की प्राइसिंग की, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। छह G B sixty four G वाला वेरिएंट थर्टी थाउजेंड रुपीज का है। Six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज का देखने को मिल जाएगा। Eight G B two fifty six G B वाला वेरिएंट आपको थर्टी सेवन थाउजेंड रुपीज में देखने को मिलेगा। बात करते हैं इस फोन की अवेलेबिलिटी की, तो ये फोन आपको नौ जुलाई से एक्सक्लूसिवली फ्लिपकार्ट पर देखने को मिल जाएगा। वहां से इस फोन को परचेज कर सकते हैं। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। कलर्स की बात करें तो ये फोन दो कलर में अवेलेबल होने वाला है, एक मिडनाइट ब्लू और एक मेटेओर सिल्वर कलर में। ये फोन दो कलर्स में ये फोन अवेलेबल होने वाला है। तो इस फोन का आप परचेज कर सकते हैं। एक्सक्लूसिव ऑफर्स भी आपको यहाँ पर कुछ दिए गए हैं, जैसे कि आई सी आई सी आई के क्रेडिट एंड डेबिट कार्ड्स पे आपको फ्लैट तीन हजार रुपए ऑफ का यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फ्लिपकार्ट की तरफ से आपको फोर नाइनटी नाइन में यहाँ पर स्मार्ट प्रोटेक्शन यहाँ पर दी गई है जो कि आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको नो कॉस्ट ई एम आई का भी ऑप्शन दिया गया है, जो कि double three double three month आपको यहाँ पर ई एम आई आप बना सकते हैं इस फोन से परचेज करने के लिए। और यहाँ पर आपको tempered glass plus back covers पर यहाँ पर कुछ ऑफर दिए गए हैं जो कि स्मार्ट बाय की तरफ से हैं फ्लिपकार्ट के, जो कि टू ट्वेंटी नाइन में आपको ईच वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइज यही है हमारा Asus का Zenfone five Z और आपको कैसा लगा ये फोन मुझे प्लीज जरूर से बताना नीचे कमेंट्स में। और मेरे हिसाब से अगर हम बात करें बहुत ही कमाल की स्पेसिफिकेशंस, बहुत ही कमाल की display, cameras, build quality, overall बहुत ही कमाल का फोन Asus ने ये लॉन्च किया है और ये टफ कंपटीशन देने वाला है वन प्लस सिक्स को। और देखते हैं किस तरीके से ये फोन निकल कर आता है और वन प्लस को कितना ज्यादा कंपटीशन देता है। और गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना। आपके कुछ सवाल हो इस फोन के बारे में तो बिल्कुल से आप नीचे कमेंट्स में पूछ लेना, मैं आपके सारे क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करूंगा। और इस वीडियो में गाइज इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब मेरे चैनल को कर लेना। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।